Hello hello hello, Ram Ram सबको। तो कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप सब अच्छे होंगे और भोलेनाथ करें आप सब हमेशा अच्छे ही रहें। तो मेरी एक वीडियो जो सबसे पहली वीडियो है यूट्यूब पे जो मैंने अपलोड करी थी अश्विक से, अश्विक के होने से पहले कि प्रेगनेंसी में बच्चे की किडनी में स्वेलिंग होने की वजह से आने वाली दिक्कत ना, आप लोगों ने उस वीडियो को खूब सारा प्यार दिया था और मैं चाहती हूँ कि आप मेरी आने वाली सभी वीडियोस को बहुत सारा प्यार वैसे ही दें। तो आज मैं आपके साथ जो टॉपिक शेयर करने लगी हूँ, जो टॉपिक शेयर करने, करना चाहती हूँ वो है नॉर्मल डिलीवरी और ऑपरेट। खासकर महिलाएँ यही चाहती हैं कि हमारी नॉर्मल डिलीवरी हो जाए। देखो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूँगी, थोड़ा सा औखा होता है, थोड़ा सा दिक्कत देता है ये टाइम, लेकिन ज़िंदगी भर के लिए ना आपके लिए नॉर्मल डिलीवरी ही सही रहती है। क्योंकि ऑपरेशन में जिन मेरी माताओं बहनों का ऑपरेशन हुआ है, या फिर आप अपनी फैमिली में देख लीजिए, हमारी मम्मी मम्मी लोगों का ऑपरेशन होता है तो वो सारी उम्र कभी यहाँ दर्द, इंजेक्शन की पेन है ना, कमर दर्द, लेग्स पेन, मतलब सारी उम्र वो अभी तक हमने यही सुना उनका कि यहाँ दर्द वहाँ दर्द। लेकिन नॉर्मल डिलीवरी में ऐसा कुछ नहीं होता। नॉर्मल डिलीवरी में डिलीवरी के वक्त ही आपको मतलब वही नौ महीने अगर बच्चा पेट में तंग करे तो, और नॉर्मल डिलीवरी के टाइम पे ही आपको पेन सहन करना पड़ता है। वो पेन, लेबर पेन जो होता है वो कितने भी टाइम का हो सकता है। तो मेन मेरी बात ये है कि अगर मेरी माताएं बहनें अगर नाइन्थ मंथ में, देखो ऑपरेशन सिर्फ एक कंडीशन में हो सकता है, अगर आपका बेबी उल्टा है, मतलब बेबी का सर ऊपर है और पैर नीचे वाली साइड है, तो सिर्फ उसी कंडीशन में आपका ऑपरेशन हो सकता है। लेकिन अगर आपके बेबी की पोजीशन सही है तो आपके हाथ में है नॉर्मल डिलीवरी। और अगर आप लोग उल्टे बेबी को सीधा करने के, मतलब अगर बेबी उल्टी कंडीशन में है उसको सीधा करने या फिर उसी कंडीशन में नॉर्मल डिलीवरी के लिए अगर आप लोग कोशिश करते हैं, अगर आपको जानना है कि ये कैसे हो सकता है, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आपको उसका भी एक तरीका बताऊंगी। तो अभी फ़िलहाल हम बात करते हैं नॉर्मल डिलीवरी। नॉर्मल देखो, डिलीवरी दो ही इनसे हो सकती है, एक तो नॉर्मल, एक ऑपरेशन। ऑपरेशन से सही नहीं रहती, क्योंकि मेरी नॉर्मल हुई है, मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूँगी, चाहे कुछ भी हो, सारी प्रेगनेंसी में अगर आपको डॉक्टर ने रेस्ट बोला है एट्थ मंथ में, एट्थ मंथ तक आप रेस्ट करो, चाहे बेड रेस्ट मतलब प्रॉपर रेस्ट करो, मैं उसके लिए मना नहीं करूँगी, मैं डिनाई नहीं करूँगी इस बात को। लेकिन नाइन्थ मंथ में आपने कपड़े धोने, पैरों के बल बैठना, पोछा लगाना, एक्सरसाइज करनी। और आपको सच्ची बात बताऊं, मैं दोनों बच्चों की बारी में नाइन्थ मंथ में टू रूम सेट था हमारा रेंट पे, उधर पहले जहां हम रहते थे पंचकुला, टू रूम सेट था, मैं कमरों के अंदर ही, आप मानोगे नहीं, मैं आठ आठ किलोमीटर चलती होती थी, आठ किलोमीटर एक दिन का। मतलब चलते रहना चलते रहना। सबसे बढ़िया तरीका बताऊँ आपको, आपने करना कुछ नहीं है। जिन जिन अपने रिलेटिव्स को आपने फ़ोन नहीं भी करा है ना, उनको भी नाइन्थ मंथ में कॉल करके चलते चलते बस फ़ोन सुनना है, चलते चलते फ़ोन सुनना है, जितना चलोगे ना, उतना आपको नॉर्मल डिलीवरी में मतलब ईजी रहेगा आपके लिए। सच्ची बात बताऊँ, शनाया मेरी फ़र्स्ट फ़र्स्ट बेबी मेरा शनाया ही है तो शनाया मेरी एक घंटे में हुई है मतलब मेरे को एक घंटा ही लेबर पेन मैंने वो सहन करी है, भगवान की दया से मेरा वो टाइम भी अच्छा निकल गया। दिक्कत तो आती है, लेकिन जो भी है मेरा बच्चा मेरे पास है, मेरे को इससे ज़्यादा बढ़ के और कुछ नहीं चाहिए। दूसरी बार अश्विक की बारी में मतलब थोड़ा एक्सपीरियंस था, थोड़ा ठीक ठाक एक्सपीरियंस था, क्योंकि फ़र्स्ट टाइम दिक्कत होती है। अश्विक की बारी में अश्विक मेरा आधे घंटे में हो गया, क्योंकि मैंने बहुत दिक्कत, बहुत बहुत स्ट्रगल करा है अपने नाइन्थ मंथ में। कभी इस बात को लेके आपको कभी एकदम से सडन वीडियो बनाऊँगी, हस्बैंड से पूछूँगी एकदम से कि बताओ अच्छा मैंने नॉर्मल डिलीवरी के लिए क्या क्या किया है, तो वो खुद आपको बताएँगे कि सही में मैंने ये सब कुछ करा है। तो चलना जितना हो सके, सीढ़ियाँ चढ़नी सबसे अच्छी एक्सरसाइज बताऊँ मैं आपको, सीढ़ियाँ चढ़नी जितना जितनी बार हो सके। हम थर्टी फिफ्थ स्टेयर पे हमारा रूम था, मतलब ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर पे हम रहते थे। मैं दिन में सात सात आठ आठ बार एक बारी में, सुबह सात सात आठ आठ बार ऊपर नीचे ऊपर नीचे, सात सात आठ आठ बार शाम को ऊपर नीचे ऊपर नीचे होती थी। मतलब काम नहीं भी होना तब भी मैं नीचे आना, मैं खाना डालने आ जाना गाय को बहाने से, मतलब कभी पानी लेने आ जाना, मतलब नाइन्थ मंथ में जितना आप काम करो ना, आपको नॉर्मल डिलीवरी में उतना ही ये हेल्प करेगा। अभी मेरी ननद की डिलीवरी है, एक ही ननद है मेरे, उनकी शादी का व्लॉग भी डाला था मैंने। अभी उनकी डिलीवरी है, अभी उनका बेबी मतलब उल्टा है उनका बेबी, तो अभी उनकी कैसे डिलीवरी होती है मैंने उनको सजेस्ट करा था, बाकी उन्होंने किया कि नहीं किया वो मैं आपको तभी बता पाऊँगी जब उनकी डिलीवरी होगी। तो आ, मतलब वही है कि बेबी उल्टा हो या सीधा मैटर नहीं करता, मैटर करता है कि आपने नाइन्थ मंथ में कितना स्ट्रगल किया है। और यही बात है, मैं आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करूँगी कि अपने शरीर का ना, अपनी बॉडी का आ, मतलब उसको कटवाओ मत यार। सच्ची बात बताऊँ, ये हमारे हाथ में है, ये हम खुद कर सकते हैं। ये हम किसी के बोलने पे या मैं आपको बोल रही हूँ आप तो नहीं होगा, ये आपके खुद के अपने ऊपर है कि आप लोग डिलीवरी कौन सी सिलेक्ट करते हो। आप ऑपरेट सिलेक्ट करते हो, ऑपरेट में देखो ऑपरेट तो हो जाएगा, लेकिन आपको ज़िंदगी भर उसका दर्द, उसकी पेन सहन करनी पड़ेगी। ये आप लोग भी जानते हो, जिनके ऑपरेशन हो चुके हैं वो ये लोग मेरी बात समझ रहे होंगे। लेकिन जो लोग नॉर्मल डिलीवरी में उस टाइम पे दर्द होगा। देखो, बीस हड्डियाँ टूटने जितना दर्द होता है नॉर्मल डिलीवरी में। तो वो दर्द नॉर्मल हो ही नहीं सकता। तो हिम्मत मांगना अपने भगवान से, जो भी आपके आराध्य हैं, उनसे हिम्मत मांगना उस टाइम पे हिम्मत छूट जाती है। एक वक्त ऐसा आता है कि हम लोग सोचते हैं, नहीं, मैंने खुद शनाया की बारी में ये बोल दिया था कि नहीं, आप लोग मेरा ऑपरेशन कर दो। लेकिन नहीं, मन के अंदर अंदर मैं भोलेनाथ को याद किए जा रही थी, किए जा रही थी। बस अपने भगवान से हिम्मत मांगना, बाकी सब कुछ हो जाएगा। उस टाइम पे तो बस यही लगता है कि एक मरता नहीं है इंसान, बाकी सब कुछ होता है यार। दिक्कत है, पर सोचने वाली बात है ना कि हम लेडीज़ को ही भगवान ने ऐसा क्यों बनाया है? क्योंकि हम सहन कर सकती हैं। सबको पता है कि एक लेडी अपने घर को चलाने के लिए कितना सहन करती है, चाहे वो किसी भी तरह से हो, कोई भी बात हो, सुख, दुख, गरीबी, अमीरी, कुछ भी मतलब किसी भी तरह से कोई भी आ, कोई भी प्रॉब्लम हो, एक लेडी उस बात उन बातों में से हंस के निकल जाती है। तो इसीलिए शायद क्योंकि लेडी सहन कर सकती है तो ही भगवान ने हमें इस काम के लिए चुना है। तो मैं आप लोगों को बस यही सजेस्ट करूँगी कि जो भी अभी इस वक्त प्रेग्नेंट हैं, जो भी माताएँ बहनें मेरी वीडियो देख रही हैं, वो कोशिश करें नाइन्थ मंथ में, एट्थ मंथ में देखो डिलीवरी होना नहीं चाहिए, क्योंकि हमारे हिमाचल में ये कहा जाता है कि एट्थ मंथ में हुई डिलीवरी बच्चा मतलब एट एट्थ मंथ में हुआ बच्चा बीमार ही रहता है। और ये सच है, ट्रुथ है। हमने कई ऐसी कई ऐसे बच्चे देखे हैं, मैंने कई ऐसे बच्चे देखे हैं जो एट्थ मंथ में हुए हैं, ना उनकी सेहत बन पाती है अच्छे से और ना ही वो बच्चे मतलब हेल्दी रहते हैं, वो थोड़े थोड़े टाइम के बाद बीमार रहते हैं। तो कोशिश करना कि एट्थ मंथ में ऐसा कोई काम मत करना जिससे आपकी डिलीवरी जल्दी हो जाए। तो और नाइन्थ मंथ में कोई काम मत छोड़ना जो आपने आपका करना बनता है लेकिन आपने नहीं किया, ऐसा कोई काम मत रह, रहने देना। तो thank you so much for watching. और अगर कुछ और भी आपको जानना है या कुछ भी, कोई भी डिलीवरी से रिलेटेड कोई भी अगर आपको कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में है तो please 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 comment section में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Bye bye, take care, Ram Ram.